गाइस, आज हम इंडेक्स, मैच और लार्ज फ़ंक्शन का एक साथ यूज़ करना सीखेंगे। इंडेक्स फ़ंक्शन का यूज़ हम शीट में रो अथवा कॉलम के आधार पर किसी भी सेल की वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए करते हैं। मैच फ़ंक्शन का यूज़ हम डेटा में किसी रो अथवा कॉलम में सेल की पोजीशन पता करते हैं। और लार्ज फ़ंक्शन का यूज़ हम किसी न्यूमेरिक डेटा को nth number की लार्जेस्ट वैल्यू को सर्च करने के लिए करते हैं। शीट में हमारे पास स्टूडेंट्स के नेम्स और उनके मार्क्स दिए हैं। यहाँ हमें ऐसे पाँच स्टूडेंट्स को सर्च करना है जिनके मार्क्स सबसे ज़्यादा हैं। तो उसके लिए हम इंडेक्स, मैच और लार्ज फ़ंक्शन का एक साथ यूज़ करेंगे। इक्वल के साथ इंडेक्स लिखकर ब्रैकेट लगाएँगे। एरे में नेम लिस्ट को सेलेक्ट करके उसे F4 से लॉक करेंगे। फिर कॉमा लगाएँगे। पोजीशन का पता करने के लिए मैच फ़ंक्शन का यूज़ करेंगे। तो मैच लिखकर ब्रैकेट लगाएँगे। अब हमें ऐसे टॉप फाइव स्टूडेंट्स को फ़िल्टर करना है जिनके मार्क्स सबसे ज़्यादा हैं। तो लार्ज फ़ंक्शन का यूज़ करेंगे। लार्ज लिखकर ब्रैकेट लगाएँगे। एरे में मार्क्स वाले कॉलम को सेलेक्ट करके उसे F4 से लॉक करेंगे। फिर कॉमा लगा के यहाँ से वन सेलेक्ट करके ब्रैकेट बंद कर देंगे। फिर कॉमा लगा के लुकअप एरे में मार्क्स वाले कॉलम को सेलेक्ट करके उसे F4 से लॉक कर देंगे। उसके बाद फिर से कॉमा लगा के मैच टाइप में ज़ीरो लिखकर सभी ओपन ब्रैकेट्स को क्लोज कर देंगे। F4 से लॉक हम इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि हमने शीट से एरे एक से ज़्यादा बार सेलेक्ट किए हैं और जब हम रिज़ल्ट ड्रैग करेंगे तो वह सही आएगा। यदि हम वैल्यू को लॉक नहीं करेंगे तो रिज़ल्ट मिसमैच हो जाएगा। ज़ीरो हमने वैल्यू को एग्जैक्ट मैच कराने के लिए लिखा है। अब एंटर कर देंगे। देखिए, हमारे पास रिज़ल्ट आ गया है। अब इसको ड्रैग कर देंगे। हमारे पास पाँच ऐसे स्टूडेंट हैं जिनके मार्क्स लिस्ट में सबसे ज़्यादा हैं। और अगर आपको वीडियो समझ आ गई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा।